Hey guys, welcome back to my channel Computer Achievers. Guys I hope आप लोग सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। आज हम बात करेंगे कंट्रीज़ और उनके निकनेम्स के बारे में। तो एग्जाम में हमसे अक्सर ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन सी कंट्री को जो है sugar bowl of the world कहते हैं, किस किस कंट्री को जो है गिफ्ट ऑफ नाइल कहते हैं। तो ऐसे क्वेश्चन जो है एग्जाम में बार बार रिपीट होते हैं। अराउंड एक मार्क्स का ये क्वेश्चन आते ही आता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा सेशन, बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन है। सबसे पहले जो है हमारे पास वो है sugar bowl of the world. तो कौन सी कंट्री ऐसी है जिसको sugar bowl of the world कहा जाता है? तो वो है क्यूबा। क्यूबा जो है एक ऐसी कंट्री है जहाँ पर शुगर का प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा होता है, तो इसलिए इस कंट्री को क्या कहा जाता है, sugar bowl of the world भी कहा जाता है। तो आप इसको ऐसे याद कर सकते हैं, शुगर क्यूब। तो शुगर की क्यूब मतलब शुगर के जो क्यूब होते हैं ना मीट उसके, तो उसे कहते हैं शुगर क्यूब। नेक्स्ट है हमारा लैंड ऑफ गोल्डन फ्लीस। तो लैंड ऑफ गोल्डन फ्लीस किसे कहा जाता है? तो ऑस्ट्रेलिया को कहा जाता है। क्यों कहा जाता है ऑस्ट्रेलिया को लैंड ऑफ गोल्डन फ्लीस? तो फ्लीस होता क्या है? फ्लीस जो है एक तरीके का जानवर होता है जिसका मतलब होता है वो जानवर जिसके ऊपर मोटी ऊन की परत हो। तो एक फ्लीस एक जानवर होता है जिसके ऊपर मोटी ऊन की परत होती है, तो उसे तो कहाँ पे मिलता है सबसे ज़्यादा ये जानवर? ये जानवर मिलता है ऑस्ट्रेलिया के अंदर, तो इसीलिए ऑस्ट्रेलिया को जो है लैंड ऑफ गोल्डन फ्लीस कहा जाता है। नेक्स्ट है हमारे पास gift of Nile. Gift of Nile किसे कहा जाता है? तो इजिप्ट को। इजिप्ट को क्या कहा जाता है? गिफ्ट ऑफ द नाइल कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि इजिप्ट जो है वो कौन सी नदी पे बसा हुआ है? वो नाइल नदी पे बसा हुआ है, तो इसलिए इसको क्या कहते हैं? गिफ्ट ऑफ द नाइल कहते हैं। नेक्स्ट है लैंड ऑफ थाउजेंड लेक। तो लैंड ऑफ थाउजेंड लेक जो है किसे कहा जाता है? तो लैंड ऑफ थाउजेंड लेक किसे कहा जाता है? फिनलैंड को कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पर थाउजेंड नंबर्स में बहुत सारी लेक्स है। तो लैंड ऑफ थाउजेंड लेक्स किसे कहा जाता है? फिनलैंड को कहा जाता है। नेक्स्ट है लैंड ऑफ वाइट एलिफेंट्स। तो लैंड ऑफ वाइट एलिफेंट्स किसे कहा जाता है? थाईलैंड को कहा जाता है। तो थाईलैंड को क्या कहा जाता है? Land of the land of white elephants, क्योंकि थाईलैंड में क्या पाए जाते हैं? सफ़ेद हाथी पाए जाते हैं, वाइट एलिफेंट्स पाए जाते हैं। नेक्स्ट है हमारा land of land of midnight sun. Land of midnight sun किसे कहा जाता है? वो कहा जाता है नॉर्वे को। तो नॉर्वे को लैंड ऑफ मिडनाइट सन कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि नॉर्वे जो है उसकी लोकेशन कहाँ पे है? Just above the Arctic circle. तो यहाँ पर मिड मई से लेकर मिड जुलाई तक 24 घंटे जो है सन राइज रहता है, 24 घंटे सन जो है उगा हुआ रहता है, तो इसीलिए इसको लैंड ऑफ मिडनाइट सन कहते हैं। नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट है नेक्स्ट है हमारे पास land of rising sun. Land of rising sun किसे कहा जाता है? लैंड ऑफ राइजिंग सन कहा जाता है जापान को। जापान को लैंड ऑफ राइजिंग सन क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये कंट्री जो है बहुत क्लोज है, तो जहाँ से भी सन निकलता है, तो the country is so close where the sun rises, तो इसलिए जापान को क्या कहा जाता है? Land of rising sun. Next है cockpit of Europe. Cockpit of Europe किसे कहा जाता है? तो बेल्जियम को जो है वो कॉकपिट ऑफ यूरोप कहा जाता है। नेक्स्ट है land of thunderbolt. Land of thunderbolt किसे कहा जाता है? तो भूटान को जो है लैंड ऑफ थंडरबोल्ट कहा जाता है।
नेक्स्ट है land of morning calm. Land of morning calm किसे कहा जाता है? वो कहा जाता है साउथ कोरिया को। तो साउथ कोरिया को क्या कहा जाता है? लैंड ऑफ मॉर्निंग काम कहा जाता है। नेक्स्ट है हमारे पास हर्मिट किंगडम। हर्मिट किंगडम किसे कहा जाता है? तो वो नॉर्थ कोरिया को कहा जाता है। तो हर्मिट का मतलब क्या होता है? एकांत, एकांतवासी। तो हर्मिट किंगडम किसे कहा जाता है? नॉर्थ कोरिया को कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पे लोग जो है वो एकांत में ज़्यादा पसंद करते हैं और यहाँ पर एकांत ज़्यादा होता है। तो नेक्स्ट है हमारे पास लैंड ऑफ गोल्डन पागोडा। तो लैंड ऑफ गोल्डन पागोडा किसे कहा जाता है? वो कहा है, कहा जाता है म्यांमार को। म्यांमार को क्या कहा जाता है? म्यांमार को लैंड ऑफ गोल्डन पागोडा। तो बेसिकली यहाँ पे क्या होता है, इसको एक तरीके से हम क्या कह सकते हैं, इसको गोल्डन लैंड भी कह सकते हैं। क्यों कहा, क्यों कहते हैं? क्योंकि यहाँ पर जो रिच पीपल होते हैं वो क्या करते हैं, गोल्ड को डोनेट करते हैं और उस गोल्ड डोनेटेड लैंड पे क्या बनाते हैं, एक टेंपल बनाते हैं जिसपे लोहे, इस पे, इस पे क्या होता है, गोल्ड की परत होती है। तो बहुत बड़े बड़े जो है वो टेम्पल्स बनाए जाते हैं गोल्डन परत को पे जो भी रिच लोग हैं वो डोनेट करते हैं। तो इसलिए लैंड ऑफ गोल्डन पागोडा किसे कहा जाता है? वो कहा जाता है म्यांमार को। नेक्स्ट है प्ले ग्राउंड ऑफ यूरोप। तो प्ले ग्राउंड ऑफ यूरोप किसे कहा जाता है? तो स्विट्ज़रलैंड को जो है वो प्ले ग्राउंड ऑफ यूरोप कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि स्विट्ज़रलैंड जो है बहुत ही ब्यूटीफुल जगह है, तो उसको क्या कहा जाता है? प्ले ग्राउंड ऑफ यूरोप कहा जाता है। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट है हमारा रेनबो नेशन। तो रेनबो नेशन किसे कहा जाता है? तो रेनबो नेशन कहा जाता है साउथ अफ्रीका को। साउथ अफ्रीका को क्या कहा जाता है? रेनबो नेशन कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि रेनबो नेशन, क्योंकि यहाँ पर क्या हुआ था, यहाँ पर इलेक्शन, बेसिकली ये वो कंट्री है जहाँ पर इलेक्शन हुए थे 1994 में, फर्स्ट टाइम डेमोक्रेटिक इलेक्शंस हुए थे। और यहाँ पे अराउंड 11 ऑफिशियल लैंग्वेजेस है और सारे के सारे जो भी लैंग्वेजेस के लोग हैं वो आपस में मिलजुल के रहते हैं। यहाँ पे इंटीग्रिटी है, तो इसीलिए यहाँ पर आ, क्या कहा जाता है, इसको रेनबो नेशन भी कहा जाता है। रेनबो में जैसे अलग अलग कलर्स होते हैं, सब लोग एक साथ दिखते हैं हमें रेनबो में, तो वैसे ही यहाँ पे 11 ऑफिशियल लैंग्वेज के लोग एक साथ रहते हैं, डेमोक्रेटिकली रहते हैं। नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास, अब हम बात करेंगे निकनेम ऑफ Cities की। तो निकनेम ऑफ Cities के अंदर देख लेते हैं। सबसे पहले हमारा की ऑफ मेडिटेरियन किस सिटी को कहा जाता है? तो की ऑफ मेडिटेरियन जो है वो कहा जाता है जिब्राल्टर सिटी को। तो जिब्राल्टर सिटी को क्या कहा जाता है? की की ऑफ मेडिटेरियन कहा जाता है। नेक्स्ट है हमारे पास eternal city. Eternal city, city of seven hills किसे कहा जाता है? रोम को कहा जाता है। तो इटर्नल सिटी या सिटी ऑफ सेवन हिल्स किसे कहा जाता है? रोम को कहा जाता है। जापान को जो है निप्पॉन के नाम से भी जाना जाता है, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है। तो जापान को किस नाम से जाना जाता है? निप्पॉन के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है सिटी ऑफ गोल्डन गेट। तो सिटी ऑफ गोल्डन के किस गेट किसे कहा जाता है? तो वो कहा जाता है सैन फ्रांसिस्को। तो इसको क्यों कहा जाता है सिटी ऑफ गोल्डन लेक? तो बेसिकली एक ब्रिज है जो कि कनेक्ट, जो कि काम करता है as a strait between the San Francisco. तो एक तरीके से एक ब्रिज है, उस ब्रिज का नाम, उस ब्रिज का नाम क्या है? गोल्डन गेट है। तो वो क्या करता है कि स्ट्रेट का काम करता है, तो इसलिए इसको सिटी ऑफ गोल्डन गेट कहा जाता है। नेक्स्ट है सिटी ऑफ पीस किसे कहा जाता है? तो वो है जेरूसलम। जेरूसलम को क्या कहा जाता है? सिटी ऑफ पीस कहा जाता है।
नेक्स्ट है इसके बाद सिटी ऑफ ड्रीमिंग स्पायर्स। तो सिटी ऑफ ड्रीमिंग स्पायर्स किसे कहा जाता है? तो वो कहा जाता है ऑक्सफोर्ड सिटी को। तो ऑक्सफोर्ड सिटी को क्या कहा जाता है? सिटी ऑफ ड्रीमिंग स्पायर्स कहा जाता है। नेक्स्ट है बिग एप्पल। बिग एप्पल किसे कहा जाता है? तो वो कहा जाता है न्यूयॉर्क को। तो न्यूयॉर्क को क्या कहा जाता है? बिग एप्पल कहा जाता है। तो जल्दी से रिवाइज कर लेते हैं। पहला है सिटी ऑफ मेडिटेरियन किसे कहा जाता है? तो वो है जिब्राल्टर। इटर्नल सिटी या सिटी ऑफ सेवन हिल्स किसे कहा जाता है? वो कहा जाता है रोम। और सिटी ऑफ गोल्डन गेट किसे कहा जाता है? वो कहा जाता है सैन फ्रांसिस्को, जो कि एक ब्रिज है, जो कि एक तरीके से स्ट्रेट का काम करता है। सिटी ऑफ पीस किसे कहते हैं? वो कहते हैं जेरूसलम को। सिटी ऑफ ड्रीमिंग स्पायर्स किसे कहा जाता है? ऑक्सफोर्ड को कहा जाता है। नेक्स्ट है हमारा बिग एप्पल किसे कहा जाता है? वो कहा जाता है न्यूयॉर्क को। न्यूयॉर्क को बिग एप्पल। जल्दी से रिवाइज कर लेते हैं निकनेम ऑफ Cities को भी। सबसे पहले sugar bowl of the world किसे कहा जाता है? क्यूबा को क्या कहा जाता है। इसको आप शुगर क्यूब्स की से भी याद कर सकते हैं। नेक्स्ट है लैंड ऑफ गोल्डन फ्लीस किसे कहा जाता है? ऑस्ट्रेलिया को कहा जाता है, क्योंकि फ्लीस जो है एक जानवर है जिसके ऊपर होती है ओटी मतलब मोटी ऊन की परत होती है, तो इसलिए ये जानवर जो है कहाँ पाया जाता है? ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। नेक्स्ट है गिफ्ट ऑफ नाइल किसे कहा जाता है? इजिप्ट को कहा जाता है, क्योंकि यहाँ से नाइल, ये किस पे बसा हुआ है? नाइल नदी पे बसा हुआ है। और लैंड ऑफ थाउजेंड लेक किसे कहा जाता है? फिनलैंड को कहा जाता है। फिनलैंड को आप ऐसे कर सकते हो, लोग जो है उन लेक्स में बहुत मज़े करते हैं, तो फनलैंड हो गया है वो एक से। लैंड ऑफ वाइट एलिफेंट्स किसे कहते हैं? थाईलैंड को कह सकते हैं। थाईलैंड में क्या पाया जाता है? सफ़ेद हाथी पाए जाते हैं। नेक्स्ट है लैंड ऑफ मिडनाइट सन किसे कहा जाता है? नॉर्वे को कहा जाता है, क्योंकि ये आर्टिक ओशन के ऊपर है, आर्टिक पे है। और यहाँ पे क्या होता है? चौबीस घंटे जो है सनराइज़ रहता है, मिड मई से लेकर मिड जुलाई तक। नेक्स्ट है हमारा लैंड ऑफ राइजिंग सन किसे कहा जाता है? जापान को कहा जाता है, क्योंकि सनराइज़ के सबसे सबसे पास जो है यही कंट्री है। नेक्स्ट है कॉकपिट, कॉकपिट ऑफ यूरोप किसे कहा जाता है? वो कहा जाता है बेल्जियम को। नेक्स्ट है लैंड ऑफ थंडरबोल्ट किसे कहा जाता है? वो कहा जाता है भूटान को। तो भूटान को कहते हैं लैंड ऑफ थंडरबोल्ट। नेक्स्ट है लैंड ऑफ मॉर्निंग काम किसे कहा जाता है? तो वो कहा जाता है साउथ कोरिया को। हर्मिट किंगडम किसे कहा जाता है? तो एकांत जो है, हर्मिट का मतलब होता है एकांत, तो वो कहा जाता है नॉर्थ कोरिया को। नेक्स्ट है लैंड ऑफ गोल्डन पगोडा किसे कहा जाता है? वो कहा जाता है म्यांमार को। म्यांमार में जो रिच पीपल होते हैं वो क्या करते हैं? गोल्ड डोनेट करते हैं। उस डोनेटेड गोल्ड से ये लोग क्या बनाते हैं? एक बिल्डिंग बनाते हैं जो कि पगोडा टाइप का होता है। नेक्स्ट है हमारा प्लेग्राउंड ऑफ यूरोप क्या है? तो वो है स्विट्ज़रलैंड, जहाँ पर लोग मनोरंजन करने जाते हैं। बहुत ही ब्यूटीफुल प्लेस है। नेक्स्ट है रेनबो नेशन किसे कहा जाता है? तो साउथ अफ्रीका को कहा जाता है। नाइनटीन नाइन्टी फोर में जो है यहाँ पर फर्स्ट टाइम डेमोक्रेटिक इलेक्शन हुआ है। यहाँ पे इलेवन ऑफिशियल लैंग्वेज के लोग जो है एक साथ रहते हैं। तो जैसे रेनबो में बहुत सारे कलर्स होते हैं, तो यहाँ पे भी डिफरेंट लैंग्वेज वाले लोग जो है वो एक साथ रहते हैं, एकता के साथ रहते हैं। तो गाइस ये था हमारा सेशन। आई होप आपको वीडियो समझ आई हो, पसंद आई हो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो please like, share, subscribe and press to the bell icon so that you can get the notification. Thank you guys.